जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेन का two point two two point three का क्वेश्चन टू। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, ये है हमारा भाजक और ये है हमारा भाज्य। तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या देखनी है, पहला पहला नंबर टू टी की फोर, यहाँ पे टी का वर्ग है, हमें चाहिए टू टी की फोर, तो टू टी की घात फोर है और यहाँ दो है, यानी कि दो घात कम है और दो चाहिए, तो दो टी का वर्ग से हम इसको करेंगे गुणा, ठीक है। तो ये देखिए ये भाजक है, ठीक है, टू टी के वर्ग से हमने इसको गुणा किया तो दो एकम दो, टी का फोर और तीन दूनी छः टी का वर्ग। अब जो ये आंसर आया है इसको हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है, ये टी का फोर और ये टी का वर्ग। सेकंड स्टेप क्या है, निशान बदलना, ये निशान बदल दिए, ये कैंसिल, और ये छः में से दो गया तो चार टी का वर्ग, इसका कोई यूज़ नहीं हुआ, इसे एज it is ले लेंगे, ठीक है, ये बाकी उतार लिया हमने यहाँ। अब फिर से पहला पहला नंबर हमको देखना है, देखिए थ्री टी की घात तीन हमें चाहिए और यहाँ पे है टी का वर्ग, तो हमें एक घात कम पड़ रही है, तो हम यहाँ करेंगे थ्री टी से भाजक को गुणा, ये देखिए, ये देखिए, है ना, तो तीन एकम टी का घन, तीन तिया नौ, इस तरह से जो ये आंसर आया है इसको हम यहाँ लिख देंगे। प्लस का माइनस कैंसिल, माइनस का प्लस, ये भी कैंसिल, अब ये बचा इसको हमने यहाँ पर ले लिया। फिर से वही स्टेप क्या, पहला पहला नंबर हमें देखना है, यानी कि ये और ये। अब हमें चाहिए टी फोर टी का वर्ग, तो यहाँ टी का वर्ग तो है ही, फोर और चाहिए, तो हम इसको भाजक को फोर से कर देंगे गुणा। ये देखिए यहाँ हमने कर दिया है गुणा, चार एकम चार, चार तिया बारह, जो आंसर आया इसको हमने यहाँ लिख दिया। प्लस का माइनस कैंसिल, माइनस का प्लस कैंसिल, शेष हमारा ज़ीरो। ओके, अब हम चलते हैं सेकंड पार्ट की तरफ। तो देखिए बहुत इजी है और बहुत छोटा सा सम है, आप इसको देख के डर मत जाना। अभी मैं आपको बताती हूँ हमें करना क्या है। पहला स्टेप वही है कि हमें पहले पहले नंबर को देखना है। थ्री एक्स की घात है फोर और यहाँ पे एक्स की टू, तो घात दो कम है, है ना, तो एक्स की टू और तीन, तो तीन एक्स की टू से हम इस पूरे भाजक को कर देंगे गुणा। ये देखिए, ठीक है, तीन एकम तीन एक्स की टू से हमने गुणा किया, तीन एकम तीन तिया, और ये हो जाएगा आपका तीन एकम एक्स की टू। जो ये आंसर आया है इसको हम यहाँ लिख देंगे। सेकंड स्टेप क्या है, निशान उल्टे, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, कैंसिल। अब ये माइनस का हो गया, नौ में से पाँच गया चार, ये माइनस का हो गया तो माइनस माइनस प्लस, सात और तीन दस, ठीक है, ये एज it is. Okay, अब हमें क्या करना है, फिर से हमें पहला नंबर देखना है हमेशा, यानी कि ये वाला और ये वाला।
तो हमें क्या चाहिए, माइनस फोर एक्स की तीन और यहाँ पे है एक्स की टू, तो एक घात कम है और चार, तो हम इसको माइनस चार से करेंगे गुणा, तो कर देते हैं, देखो ये, ठीक है, चार एकम चार, चार तिया बारह और चार एकम चार। अब जो ये आंसर आया है इसको हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है। तो माइनस का प्लस, निशान उल्टे, कैंसिल, माइनस का प्लस, बारह में से दस गया दो, माइनस का प्लस, दोनों प्लस के हो गए चार और दो छः, और ये एज इट इज़, ठीक है। अब फिर से हमें क्या करना है, पहले नंबर को देखना है। देखिए टू एक्स का वर्ग है और यहाँ एक्स का वर्ग है, तो हमें क्या चाहिए, टू एक्स का वर्ग चाहिए, तो हम इस भाजक को कर देंगे दो से गुणा। ये देखिए ये हमने यहाँ दो से गुणा कर दिया, दो कम दो, दो तिया छः और दो एक कम दो। अब जो आंसर आया है इसको हम यहाँ लिख देंगे, एज इट इज़ आ गया है, निशान उल्टे करेंगे तो सब कट जाएंगे और आंसर आएगा ज़ीरो। तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ ख़त्म हुआ। अब आते हैं हम थर्ड क्वेश्चन की तरफ। बहुत सिंपल है ये भी, देखिए सबसे पहली चीज़, सबसे पहला स्टेप, इसको और इसको हमें बराबर करना है। अब ये x की फाइव है और यहाँ x की तीन है, तो हम क्या करेंगे, x की टू से भाजक को कर देंगे गुणा। ये देखिए कर दिया, x की फाइव, तीन एकम तीन और ये x का वर्ग। अब जो आंसर आया है इसको हम लिख देंगे यहाँ। अब क्या करना है, निशान उल्टे, ओके कैंसिल, ये प्लस का हो जाएगा तो चार में से तीन गया तो एक, ये पूरा हमारा कैंसिल और यहाँ पे ये एज इट इज़, ठीक है। अब फिर से वही स्टेप क्या करना है, पहला पहला देखना है, x की तीन और x की तीन, ठीक है। तो हमें क्या, हमें कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ एक से ही हम इसको गुणा कर देंगे, क्योंकि माइनस है ना, यहाँ माइनस चाहिए, इसलिए माइनस वन से हम पूरे भाजक को कर देंगे गुणा। तो ये देखिए हमने कर दिया, माइनस एक से किया ना तो ये माइनस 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 प्लस और माइनस प्लस माइनस, तो जो आया हमारा आंसर उसको हमने यहाँ लिख दिया। अब क्या करना है, निशान उल्टे, यानी कि माइनस का प्लस कैंसिल, प्लस का माइनस कैंसिल और ये माइनस का प्लस, तो प्लस प्लस प्लस, तो एक और एक दो। इस तरह से हमारा 2.3 का क्वेश्चन टू यहाँ ख़त्म होता है। Okay, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।